नमस्कार, मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform जहां पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम आपके लिए लाए हैं NCERT solutions class 7th new kings and kingdoms question number 1 to 8। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन 1 हमारा है मैच द फॉलोइंग, मैच कराना है, किससे किसको मैच कराते हैं आइए देखते हैं। गुर्जरा प्रतिहारास, गुर्जरा प्रतिहारास को हम मैच कराएंगे गुजरात एंड राजस्थान। गुर्जरा प्रतिहारास जो थे इनका जो शासन था वो काफ़ी बड़ा था, शासन विस्तार इनका काफ़ी बड़ा था, जिसमें गुजरात और राजस्थान जो था वो मेन था। ये राजपूत राजवंश से आते हैं और इन्होंने 6 टू 12 सेंचुरी तक राज किया। नेक्स्ट हम देखते हैं राष्ट्रकूटास। राष्ट्रकूटास को हम मैच कराएंगे वेस्टर्न डेक्कन से। राष्ट्रकूटास जो थे इन्होंने नासिक को अपनी कैपिटल बनाया। 736 से इनका जो शासन होता है वो स्टार्ट होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं पालास। पालास को हम मैच कराते हैं बंगाल से। पालास जो थे ये बौद्ध थे और इन्होंने 4th सेंचुरी तक बंगाल और बिहार पर राज किया। नेक्स्ट हम देखते हैं चोलास। चोलास को हम मैच कराएंगे तमिलनाडु से। चोलास जो थे वो तमिल क्षेत्र में रा-, इनका राज था और ये इंडियन डायनेस्टी से ही बिलोंग करते थे, इंडियन डायनेस्टी से के ही ये थे और इन्होंने 9 टू 13 सेंचुरी तक राज किया। नेक्स्ट हम देखते हैं question number 2। Question number 2 हमारा है who were the parties involve in the tripartite struggle. Tripartite struggle में इन्वॉल्व होने वाली पार्टीज़ कौन कौन सी हैं, कौन सी थी, आइए इसका आंसर देखते हैं। The parties involve in the tripartite struggle were Gurjara Pratihara, Rashtrakuta and Palas. Tripartite struggle में इन्वॉल्व होने वाली ये ते-, ये तीन हैं parties, Gurjara Pratiharas, Rashtrakutas and Palas. इन दो, इन तीनों में स्ट्रगल क्यों होता था कन्नौज को लेके, क्योंकि कन्नौज उस समय काफ़ी फल फूल रहा था, जिससे कि सभी उसको अपने कब्ज़े में लेना चाहते थे। कन-, कन्नौज पे ही ये अपना अधिकार सभी करना चाहते थे, जिसके लिए कन्नौज को लेकर इन तीनों पार्टियों में अक्सर झगड़े होते रहते थे, जिसकी वजह से इन्हें नाम दिया गया ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल का। चलिए बच्चों चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन 3 हमारा है What were the qualifications necessary to become a member of a committee of the Sabha in the Chola Empire? Means कि committee of the Sabha in the Chola Empire का मेंबर बनने के लिए क्या क्वालिफिकेशन नेसेसरी है। आंसर देखते हैं कुछ पॉइंट्स में। आंसर हमारा है should be owners of land from which land revenue is collected. जहाँ से भी लैंड रेवेन्यू कलेक्ट होता है वहाँ पर उनकी खुद की लैंड होनी चाहिए, मतलब वहाँ पर उन्हें लैंड ओनर उन्हें होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है they should have their own homes, उनका खुद का घर होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है they should be between 35 and 70 years of age, उनकी एज 35 टू 70 होनी चाहिए, 35 से 70 के बीच उनकी उम्र होनी चाहिए। नेक्स्ट है they should have knowledge of the Vedas, उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए। नेक्स्ट है they should be well versed in administrative matters and honest, उन्हें एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, अच्छा नॉलेज होना चाहिए और उन्हें ऑनेस्ट होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा if anyone has been a member of any committee in the last 3 years he can not become a member of another committee. Means कि कोई भी ऐसा मेंबर जो कि जो कोई भी ऐसा जो कि किसी भी कमेटी का मेंबर रहा हो लास्ट 3 इयर्स में, वो अन्य किसी कमेटी का मेंबर्स नहीं हो सकता था, मेंबर नहीं हो सकता था। नेक्स्ट हमारा है anyone who has not submitted his accounts and those of his relatives can not contest the elections. Means कि जिस जो भी अपने अकाउंट्स या अपने रिलेटिव्स के अकाउंट्स की नॉलेज नहीं देता, सबमिट नहीं करता, वो इस इलेक्शन का में पार्टिसिपेट, इस इलेक्शन कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता था। तो इस तरह से ये कुछ पॉइंट्स थे, ये कुछ क्वालिफिकेशंस थी जो कि मेंबर बनने के लिए नेसेसरी थी। चलिए बच्चों नेक्स्ट हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन हमारा है what were the two major cities under the control of the Chahamans. Chahamans Chahamans जिन्हें बाद में हम लोग चौहान के नाम से जाने हैं। Two major cities under the control of Chahamans, first है अजमेर एंड सेकंड है दिल्ली। हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 5 हमारा है how did the Rashtrakutas become powerful. Rashtrakuta जो थे वो पावरफुल कैसे हुए? आंसर देखते हैं। Initially they were subordinate to the Chalukyas of Karnataka. Starting में वो क्या थे? कर्नाटक के चालुक्यों के अधीन थे, उनके अधीन काम करते थे। In the mid eighth century Dantidurga Rashtrakuta chief overthrew his Chalukya overlord and performed a ritual called Hiranyagarbha. हम देखते हैं कि मिड एट सेंचुरी, एट सेंचुरी के मिड में राष्ट्रकूट चीफ जो कि दंतीदुर्ग नामक था, उसने चालुक्यों को हराकर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। उसने हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान भी किया। तो इस तरह हम देखते हैं कि राष्ट्रकूट पावरफुल कैसे हुए। पहले तो वो चालुक्यों के अधीन काम कर रहे थे, बाद में उन्होंने चालुक्यों को वहाँ से हटाया और वहाँ पर अपना साम्राज्य स्थापित किया और अपनी शक्ति को बढ़ाया। चलिए बच्चों हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 हमारा है what did the new dynasties to do gain acceptance. तो इसमें क्वेश्चन हमारा है कि न्यू डायनेस्टीज जो न्यू राजशाही परिवार थे उन्होंने एक्सेप्टेंस गेन करने के लिए क्या-क्या किया। तो हम आंसर देखते हैं। Men from enterprising families use their military skills to carve out kingdoms. जो मेन थे एंटरप्राइजिंग फैमिलीज से, उन्होंने अपने क्रेव आउट किंगडम के लिए अपनी मिलिट्री स्किल का यूज़ किया। नेक्स्ट हम देखते हैं as Samantas gain power and wealth they declare themselves to be Mahasamanta, Mahamandaleshwara and so on. जो सामंत थे जब उनके पास वेल्थ एंड पावर आ जाती है, मतलब उनके पास पैसा पावर ही आ जाता है, तो वो अपने आप को महासामंत और महामंडलेश्वर के रूप में घोषित कर देते हैं, मीन्स डिक्लेयर कर देते हैं, और जिससे कि वो अपनी पावर को और ज़्यादा दिखाते हैं। Sometimes they asserted their independence from their overlords. कभी-कभी वे अपने आप को स्वतंत्र दिखाते हैं अपने ओवरलॉर्ड से, अपने राजा से स्वतंत्र अपने आप को कभी-कभी दिखाते हैं। Existing kings often acknowledged them as their subordinates और सामंतास। अब ये सामंत बनाए कैसे जाते थे, चुने कैसे जाते थे, तो हम देखते हैं एट्थ सेंचुरी आते आते तक अलग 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 एरियाज़ में बहुत सारे लैंड ओनर और वॉरियर्स आते हैं, सामने दिखाई देते हैं, जिन्हें कि राजा सामंत के रूप में अपने राज्य में बिठाता है। मीन्स राजा इन्हें सामंत, इन, इन्हें सामंत के रूप में चुनता है या अपने रिलेटिव्स को वो सामंत के रूप में चुन, चुनता है, और वो उनसे अपेक्षा करता है कि वे उन्हें तरह-तरह के गिफ्ट्स ला के दें, उन्हें सैन्य सहायताएं दें और उनके दरबार में आके बैठें। तो सामंत के लिए, तो इसलिए न्यू डायनेस्टी के में एक्सेप्टेंस गेन करने के लिए राजा ये, ये कार्य करता है। आइए बच्चों हम देखते हैं हमारे question number seven. Question number seven है, what kind of irrigation works were developed in the Tamil region. Answer देखते हैं। क्वेश्चन हमारा है कि तमिल रीजन में किस तरह से, किस प्रकार से डेवलप किया गया इरिगेशन को। आंसर देखते हैं, agriculture है developed earlier in other parts of Tamil Nadu. Tamil Nadu के अदर पार्ट्स में एग्रीकल्चर जो है वो पहले से ही डेवलप्ड था। It was only from the fifth और six century that this area was opened up for large scale cultivation. लेकिन आ, हम देखते हैं कि फिफ्थ या सिक्स सेंचुरी में आ, ही ऐसा होता है कि कल्टीवेशन को लार्ज स्केल पर ओपन कर दिया जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं forest had to be cleared in some regions. कुछ रीजन्स में जो फॉरेस्ट है उन्हें क्लियर किया जाना था। एंड आगे हम देखते हैं land had to be levelled in other areas. जो लैंड है वो अदर एरियाज में लेवल्ड होना या समतल होना था। नेक्स्ट हम देखते हैं in the deltas region embankments had to be built to, to prevent flooding and canals had to be constructed to carry water to the fields. हम देखते हैं डेल्टा रीजन्स में तटबंध एम्बैंकमेंट्स जो हैं वो बिल्ड किए जाते हैं फ्लडिंग को प्रिवेंट करने के लिए, बाढ़ से बचाव के लिए।
डेल्टाज रीजन्स में तटबंध बनाए जाते हैं, एम्बैंकमेंट्स बनाए जाते हैं। And canals had to be constructed to carry water to the fields. Fields तक वाटर पहुंचाने के लिए कैनाल्स बनाए जाते हैं, <clears throat> कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। In many areas two crop were grown in a year. One year में टू क्रॉप्स जो हैं वो ग्रोन की जाने लगी। In many cases it was necessary to water crops artificially. कुछ रीजन्स में नेसेसरी था वाटर क्रॉप्स आर्टिफिशियली मीन्स कृत्रिम रूप से सिंचाई करना कुछ रीजन्स में ज़रूरी था। इस तरह हम देखते हैं तमिलनाडु में इस तरीके के कार्य जो हैं वो किए गए इरिगेशन को डेवलप करने के लिए। चलिए बच्चों आते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन हमारा है what were the activities associated with Cholas temples. Answer है, आ, पहले हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं, चोलास टेम्पल्स की एक्टिविटीज़ है वो क्या है। आंसर हम देखते हैं, Chola temples often became the nuclei of settlements which grew around them. जो चोलास टेम्पल थे वो उसके आसपास रहने वाले लोगों के लिए न्यूक्लियाई केंद्र थे। नेक्स्ट है these were centres of craft production. ये सेंटर थे क्राफ्ट प्रोडक्शन का। नेक्स्ट है temple were also endowed with land by rulers as well as by others. ये जो मंदिर थे आ, आ, राजाओं या अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से भी संपन्न होते हैं। The produce of this land went into maintaining all the specialist who worked at the temples, uh, the temple and very often lived near it. Priests, garland makers, cooks, sweepers, musicians, dancers, etcetera. इस लैंड पे जो प्रोड्यूस होता, जो उपज होती थी वो सारी खर्च होती थी इनके आ, जो मेंटेन मेंटेनिंग में जो स्पेशलिस्ट थे, विशेषज्ञ थे, उनके ऊपर खर्च होती थी, जो कि मंदिर के आसपास रहते थे, जैसे कि priest, garland garland makers, cooks, sweepers, musicians, dancers etcetera. In other words, temples were not only places of worship, they were the hub of economic, social and cultural life as well. दूसरे शब्दों में देखें तो ये जो टेम्पल्स थे ये सिर्फ वर्शिप के ही लिए नहीं थे, यहाँ सिर्फ पूजा पाठ ही नहीं होती थी। They were the hub of economic, social and cultural life as well. ये केंद्र थे, ये हब थे इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल लाइफ का भी, क्योंकि ये मंदिर था, यहाँ पे इनकी भूमि ज़्यादा थी, यहाँ पे खेती होती थी जिससे लोगों का खर्चा चलता था, तरह तरह के शिल्प उत्पादन किए जाते थे, तरह तरह के क्राफ्ट्स होते थे जिनकी सेल होती थी। तो इस तरीके से ये जो थे वो economic, social and cultural life के भी केंद्र थे। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट सॉल्यूशंस के साथ एट LearnoHub. फ्री है पर बेस्ट है।